नमस्कार, welcome to my channel Law One Should Know once again. मैं आज एक दो तीन शब्द हैं जिनके बारे में थोड़ा सा डिफरेंस, उनका अंतर बताना चाहता हूँ। ये तीन शब्द हैं plaint, कंप्लेंट और complaint, written statement and replication. ये वो शब्द हैं जो कोर्ट में हर किसी प्लेंटिफ, रेस्पोंडेंट, डिफेंडेंट सबके सामने आते हैं। तो plaint और complaint, these are the same thing. Plaint वो होती हैं, या कंप्लेंट आप कह सकते हैं, जिसमें जो वादी है, जिसने केस डाला है, प्लेंटिफ अपने फैक्ट्स, केस के फैक्ट्स और अपनी जो उसके साथ घटित हुआ उसके बारे में कोर्ट को कंप्लेंट दायर करता है और बताता है कि मेरे साथ ये हुआ और मुझे ये न्याय दिलाया जाए। मुझे ये प्रेयर में वो ये कहता है कि मुझे मेरा ये हक दिलाया जाए। तो जिसमें रिक्वेस्ट प्रेयर की जाती है वादी की तरफ से कि मुझे मेरे साथ ये अन्याय हुआ है, मुझे न्याय दिलाया जाए, वो plaint कंप्लेंट कहलाती हैं, plaint या कंप्लेंट कहलाती हैं। और जब कोर्ट इस बात को संज्ञान में ले लेती है, मान लेती है कि हाँ, प्लेंटिफ कंप्लेनेंट के साथ ऐसा गलत हुआ है और ये सब ऐसा जो है निश्चित किसी कानून के अंतर्गत ये अपराध है या जो भी है, तो फिर वो समन्स इशू करते हैं अपोजिट पार्टी, जिसे हम कहते हैं डिफेंडेंट, रेस्पोंडेंट, डिफेंडेंट या रेस्पोंडेंट। तो और उसको कोर्ट द्वारा कहा जाता है कि आप अगली डेट पर अपना Written statement या रिप्लाई फाइल कीजिए। तो Written statement या रिप्लाई उसका जवाब है, कंप्लेंट का जवाब है, जो कि डिफेंडेंट को कोर्ट में जमा कराना होता है। Written statement में जो भी कंप्लेंट में जो पॉइंट्स दिए गए होते हैं वादी के द्वारा, कंप्लेनेंट के द्वारा, उसको काटा जाता है Written statement में कि हाँ ये पॉइंट गलत है, I totally deny this, I don't agree with this, ये सब जो कंप्लेनेंट ने लिखा है ये गलत है, इसमें यहाँ पर ये गलत है, ये पॉइंट पर मैं एग्री नहीं हूँ। और कुछ पॉइंट एक्सेप्ट भी किए जाते हैं जो सही होते हैं, जो फैक्ट्स होते हैं।
इसके बाद फिर आ जाता है तीसरा शब्द replication. कुछ लोग पूछते हैं replication क्या है, तो replication थर्ड स्टेज में आता है जब आपने Written statement फाइल कर दी। तो Written statement के बाद जब कंप्लेनेंट यह देखता है कि Written statement में कुछ कमियां हैं या झूठ बोला गया है या गलत बात बोली गई है जो कि सही नहीं है, तो जो कंप्लेनेंट है, जो शुरू में जो plaint जिसने दायर की, जिसने जो कंप्लेंट दायर करने वाला प्लेंटिफ है, वो उसको काटता है, वो उन पॉइंट्स का जवाब देता है। वो ये कहता है कि नहीं, ये जो डिफेंडेंट ने पॉइंट्स उठाए हैं इसका इनके पास कोई प्रूफ नहीं है, मेरे पास इसका प्रूफ है और मैं सही कह रहा हूँ, यहाँ ये गलत है, ये it is not correct as per law, this is not the correct factual position, ये करेक्ट फैक्चुअल पोजीशन नहीं है, ये झूठ बोल रहे हैं। उन बातों को replication में दोबारा से विद प्रूफ फाइल किया जा सकता है कोर्ट में। यानी plaint को काटती है Written statement और Written statement का जवाब होती है replication. I hope दोस्तों आपको ये समझ आ गया होगा तीनों शब्दों का डिफरेंस। फिर भी अगर आपको कोई ऐसा पॉइंट है जो आप ना समझे हों और जिस बारे में आप जानना चाहते हैं तो मेरे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर आप उसको राइट डाउन करें और साथ ही मेरी इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Okay, thank you, take care.